हाई फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये वीडियो किसी तरह से स्पॉंसर नहीं है पिछले कुछ वर्षों से हम लोग बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों के प्रोडक्स जो बड़े बड़े सेलिबरिटीज करोडों रुपे लेकर एड़िटाइज करते हैं उनके पीछे भाग रहे हैं इसमें जादा प्रोड़क्स जो सच में फायदा करने वाले हैं वो आम लोगों के बजट के बाहर हजारों रुपे के होते हैं और जो प्रोड़क्स लोगों के बजट में होते हैं उनमें अच्छी खुश्बू और अट्रैक्टिव पैकेजिंग तो होती है लेकिन उनकी क् केमिकल्स भी होते हैं धीरे धीरे ये बात लोगों के समझ में आ रही है यही कारण है कि कई लोग मुझसे नैचरल प्रॉडक्ट्स जिसमें केमिकल्स ना हो और जो स्किन और हैर को बिना नुकसान पहुचाए हेल्दी रखें उन्हें रेकेमेंट करने के लिए कहते हैं यह ब जड़ी बूटियों के पहचान की हुई है जो हमारी तवचा, बालों और पूरे शरीर को बिना नुकसान पहुचाए स्वस्त और सुन्दर रखते हैं आज कल ईशायोगा, श्री श्री रवी शंकर और बाबा राम देवादी इन नैचरल चीजों से स्किन केर, हैर केर और ज मुझ स्किन केर और हैर केर बारे में बता रही हूँ, ये प्रड़क्स मैंने यूस किये हैं और ये प्रड़क्स सिरफ नैचरल चीजों से बनाए जाते हैं, इनकी क्वालिटी भी किसी मल्टिनैशनल कंपनी के प्रोड़क्स से कंपैरेबल है माइनस दा हामफुल केमिकल्स ये सब प्रोडक्स आप ओनलाइन ईशा शॉप पर खरीद सकते हैं जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ सबसे पहले तेल इसमें ईशा अरोग्या कोकुनट ओईल है ये नारियल को बिना गरम किये कोल्ड ट्रेस तरीके से निकाला जाता है और 100% प्यॉर है इसे आप कोकिंग के लिए भी सेफली यूज कर सकते हैं और इसे खाने से एजिंग प्रोसेस स्लो होता है ये कॉलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है लिवर और ब्रेन को हेल्दी रखता है डाइजेशन में हेल्प करता है और फैट को जल्दी बर्न करके वेट लॉस में भी मदद करता है स्किन पर लगाने के लिए ये एक बहुत अच्छा मोईस्चराइजर है स्ट्रेच मार्क्स और दाग धब्बे भी कम करता है बालों में लगाने पर ये हेर फॉलिकल्स को मजबूत करके बालों का जहरना कम करता है और हेल्दी हेर ग्रो करने में मदद करता है दूसरा तेल है नीली भ्रंगडी टेलम ये कई जड़ी बूटियों से बना है ये हेर फॉलिकल्स को मजबूत करके बालों का जहरना कम करता है हेर ब्रोथ प्रमोट करता है बालों को जल्दी सफेद होने से रोकता है और सिर को डैंडरफ और खुजली से बचाता है इसको डेली पांच मिनिट सर में मसाज करने से अच्छा फाइदा होता है अब शैंपू इसमें हर्बल एलो आमला एन भ्रमी शैंपू बहुत अच्छा है बालों को डैमेज नहीं करता है और ड्राइ हेर के लिए काफी सूटेबल है ये 105 रुपे का आता है और बालों को बहुत अच्छा रखता है यदि किसी को प्योरली नैच्रल हैर वाश चाहिए तो इशा योगा का केश जोती हर्बल हैर वाश पाउडर यूज़ कर सकते हैं ये हैर वाश पाउडर दालों और हर्ब से बनाया गया है इसमें शीका काई है जो एक क्लेंजर और अंटी आक्सिडन्ट है बालों को साफ रखता है और बालों को बढ़ने में भी हेल्प करता है इसमें मौझूद दूसरे हर्ब्स डैंडरफ से बचाव करते हैं सिर को ठंडाई देते हैं और हैर ग्रोथ में भी हेल्प करते हैं इस पाउडर को आप डेली हैर वाश के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए जितनी जरूरत हो उतना पाउडर राध भर पानी में सोक करें और सुभे बाल गीले करके इस पेस्ट से मसाज करें जब तक अच्छा जाग बन जाए फिर बालों को अच्छी तरह धोलें अब स्किन केर के लिए कुछ क्रीम्स और फेस मास्क बताती हूं नारियल का तेल मैं अल्रेडी बता चुकी हूं इशा लाइफ का एक बहुत अच्छा क्रीम है टर्मेरिक क्रीम जिसमें हल्दी का तेल और जैजोबा ओईल होता है ये ड्राए स्किन के लिए बहुत अच्छा है इसे आप डे क्रीम और नाइट क्रीम दोनों तरह यूज़ कर सकते हो 180 रुपे की कीमत वाला ये क्रीम बजार में बिखने वाले कई हाई एंड क्रीम से कंपेरेबल है और इसमें प्रेजन्ट हल्दी का तेल स्किन के छोटे मोटे दाग धपे और इन्फेक्शन से बचाता है ये स्किन को मोिस्चराइज करता है और ये ड्राइ स्किन और नॉर्मल स्किन दोनों के लिए बहुत अच्छा है जिन लोगों को ड्राइ स्किन के साथ पिंपल्स है उन लोगों के लिए भी ये क्रीम सूटेबल है अब मैं आपको कुछ अच्छे face mask बताती हूँ पहला है तेजस्वनी face pack ये कई जड़ी बूटियों के mixture से बना है इसे सब skin type के लोग इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन हर skin type को इसे mix करने के लिए अलग-अलग चीजों का use करना चाहिए oily skin वालों को इस powder को tomato juice या orange juice में mix करना चाहिए dry skin वालों को इसे शहद या दही में mix करके लगाना चाहिए और normal skin वाले इसमें सिर्फ पानी मिला कर इसे लगा सकते हैं 5 मिनिट तक लगा कर इसे थंडे पानी से धो लेना चाहिए ये 95 रुपीज का आता है और एक packet से आप कम से कम 10 बार mask लगा सकते हो दूसरा mask है कस्तूरी मंजल या wild turmeric face pack इस pack को daily use करने के बहुत फायदे हैं ये pimples और scar को heal करता है skin tone को बढ़ाता है रंग को साफ करता है skin को natural glow देता है और चहरे पर hair growth भी कम करता है एक चमच कस्तूरी मंजल पाउडर को पानी दूद या छाच में मिला कर चहरे पर लगाएं पांच मिनिट तक रखने के बाद ठंडे पानी से धोकर नारियल का तेल लगा लें जिन लोगों को pimples और चहरे पे दाग धब्बे हैं उनके लिए मास्क बहुत अच्छा है ये face pack सिर्फ 45 रुपीज का आता है इसे आप डेली यूज़ कर सकते हैं एक packet में 5 या 6 मास्क आसानी से बन जाते हैं दोस्तों एक बात का ध्यान रहे कि इस दुनिया में कोई भी skin या hair care product 100% लोगों को suit नहीं करता है इसलिए जब भी आप को skin care या hair care product यूज़ करना शुरू करें तो पहले skin test जरूर करें product को गरदन के एक छोटे से हिस्से में लगाकर राद भर छोड़ दें सुबह यदि skin में कोई redness या खुजली ना हूँ तो वो product आपके लिए सुरक्षत है दोस्तों आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है इशा योगा के ये product 100% natural है और आपको जरूर फायदा करेंगे Thank you